पैरे भारत द्वासियों, कॉंग्रेस पार्टी और स्री राहूल गांधी जी की भारत जोड़ो यात्रा ने आज एक इत्यासिक मुकाम पर कदम रखा है। आज यात्रा ने सव दिन पूरे कर लिये हैं। इस बात के लिए स्री राहूल गांधी जी को बहुत बहुत बदाई। भारत जोड़ो यात्रा को लाखो लोकों का समर्तन, सायोग और विश्वास मिल रहा है। भारत जोड़ो यात्रा में हम लोकों से सीधे तोर पर समाद कर रहे हैं। युवाओं के साथ, किसानों के साथ, समाज के वंचितों के साथ, मैलाओं के साथ, हमारे पूर सहिनिकों के साथ, समाज सेवकों के साथ, समाज के हर एक नागरी के साथ हम बात कर रहे हैं। भारत जोड़ो यात्रा मुख्यता तीन मुद्दों पर देश को एक जूट कर रही है। पहला समाज में जो नफरत फैला ही जा रही है, SC, ST, OBC और माइनॉरिटीज पर लगातार अत्यार चार बढ़ रही है। कॉंग्रेस पार्टी इन अत्याचारों के खिलाफ आवाज उठा रही है। पिछले आठ सालों से देश भेंकर बेरोजगारी और कमर तोड महंगाई से जूज रहा है। ऐसे में आप लोग हमें अपने सुजाव दे रहे हैं ताकि 2024 में हम देश के लिए अपना आर्थी के जिंडा तयार कर सके। थीसरा देश में जो राजनाइतिक तानशाही का दोर आया है। सत्ता के अहंकार में चूर भाजपा ने हमारे समिदानिक संस्तानों को कमजोर कर दिया है। हर व्यक्ति इसके विरोध में बोलने लगा है। भारत जोडो यात्रा अब एक राश्टी जनांदोलन है। हमें पूर्ण विश्वास है कि आने वाले वर्षों में हम सभी देशवासी मिलकर भारत को एक नई गती और दिशा दे पाएंगे। धन्यवाद, जय हिंद।